आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास, जिसमें हम आगे बढ़ाने वाले हैं अपना मैथ्स का टॉपिक percentage. सो स्टूडेंट, जैसे कि आप जानते हैं, रेशियो एंड प्रपोर्शन खत्म कर लेने के बाद हमने percentage चैप्टर शुरू किया है और जिसका पहला पार्ट हम कर चुके हैं ऑलरेडी। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप वो पार्ट देख लीजिए ताकि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए percentage का। तो आज की क्लास में जो कि है सेकंड क्लास, तो इसमें मैं आपको बताने वाला हूं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको याद रखने हैं। अगर आप ये कुछ पॉइंट्स याद रख लेते हैं तो percentage आपको काफी इजी लगेगा। किसी भी नंबर का कोई भी percentage आपको दिया है तो आप उसको कनेक्ट कर पाओगे, ठीक है। सो आज हम क्या करने वाले हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स करेंगे पहले, और उसके बाद मैं आपको कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा और जिसको आपको सिर्फ देख के सॉल्व करना है, आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। दो चार क्वेश्चन करेंगे पेन से, लेकिन उसके बाद आपसे ओरली पूछूंगा और आप ओरली बताने लग जाओगे, ठीक है। तो चलिए, तो आज की क्लास हम शुरू करेंगे। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और ये पॉइंट आपको पहले से ही पता है, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई नया नई चीज बताने वाला हूं, ठीक है। कल ही मैंने इंट्रोडक्शन क्लास में आपको बताया था कि कोई भी नंबर जो होता है वो खुद का हंड्रेड परसेंट होता है, है ना। खुद का हंड्रेड परसेंट अगर वो पूरा है, कोई भी नंबर ही नहीं, कोई भी चीज अगर पूरी है तो उसको हम हंड्रेड परसेंट बोलते हैं। अच्छा, हंड्रेड परसेंट अगर पूरा होता है तो फिफ्टी परसेंट क्या होगा? जाहिर सी बात है आधा होगा, है ना, फिफ्टी परसेंट। उसके अलावा फिफ्टी का भी आधा कर दो, twenty five percent. So twenty five percent की अगर मैं बात करूं तो वो हो जाएगा वन फोर्थ, मतलब एक चौथाई, आधे का भी आधा, ठीक है। तो अगर मैं मानता हूं ये अगर हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, ये हो गया हंड्रेड परसेंट, तो अगर इसका आधा मैं बना दूं, ठीक है, तो ये हो जाएगा फिफ्टी परसेंट, ये सभी को पता है। और अगर वन फोर्थ की अगर मैं बात करूं, ट्वेंटी फाइव परसेंट, मतलब आधे का भी आधा, कुछ इस तरह का आपको नजर आएगा, है ना, ये वन फोर्थ होता है और ये हो गया ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो देखो percentage में ये सारी चीजें तो बहुत आसान है, ठीक है, तो इसको कैलकुलेट करना भी बहुत आसान है। चलो अब हम एक एक करके पॉइंट्स पढ़ेंगे और फिर एक एक क्वेश्चन मैं आपको उस पर कराऊंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है every number is hundred percent of itself. ये ऑलरेडी कल की क्लास में हम समझ चुके हैं। तो कोई भी नंबर है और अगर उसका आपको हंड्रेड परसेंट निकालना है तो वो वही नंबर आएगा। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन और करवा देता हूं यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन जो है वो साथ में नोट करते रहना, क्योंकि मैं जैसे ही करूंगा उसके बाद उसको मिटा दूंगा ताकि हम और पॉइंट्स के क्वेश्चन भी कर पाए, ठीक है। तो मान लेता हूं मैं यहां पर लिखा हुआ है क्वेश्चन में हंड्रेड परसेंट ऑफ ट्वेंटी, ठीक है, एक क्वेश्चन दे दिया आपको। अब इसमें आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, इसको सॉल्व वैसे एक बार करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, ऑफ की जगह हमेशा मल्टीप्लाई लगाना, और ट्वेंटी तो पहले से ही लिखा हुआ है, तो यहाँ पे तो वन बचा, तो देखो यहाँ पर क्या आ गया ट्वेंटी। तो किसी भी नंबर का अगर हंड्रेड परसेंट निकालोगे तो वही नंबर आ जाएगा। फिफ्टी परसेंट का भी एक क्वेश्चन कर लेते हैं। तो फिफ्टी परसेंट मतलब हमको पता है कि आधा होता है। अब मान लो कि एक और नंबर ले लिया मैंने, ठीक है, एक नंबर ले लिया, fifty percent, fifty percent of twenty, देख के ही बता दो टेन होना चाहिए इसका आंसर, होना चाहिए टेन, ठीक है। तो फिफ्टी परसेंट ऑफ ट्वेंटी होना चाहिए टेन, आया कैसे? बिल्कुल इस तरह से। अब आप हर चीज को आप सॉल्व करने लग जाओगे ना तो टाइम हो जाएगा बहुत ज्यादा वेस्ट, तो ये चीज इसीलिए आपको याद करनी होती है। टेन आ गया आपका। आगे बढ़ेंगे, ठीक है, ये तो आपको समझाने के लिए लिखा था मैं मैंने। अब देखो ट्वेंटी फाइव परसेंट का भी एक कर लेते हैं। मान लेते हैं लिखा हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ फिफ्टी, देखो twenty five percent of fifty, fifty का आधा क्या होता है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का आधा क्या होता है साढ़े बारह, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो आंसर लिख दो साढ़े बारह, ठीक है ना। अब निकालेंगे कैसे, ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ फिफ्टी, तो इसको काटेंगे तो दो आ जाएगा यहाँ पे, और पच्चीस का आधा होता है साढ़े बारह। तो इस तरह से आपको क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं करना है, आपको याद करके सीधा आपको आंसर लिखना है। क्लियर? ठीक है, तो ये हमने तीन तरीके के क्वेश्चन तो कर लिए। क्या आगे भी बढ़ सकते हैं हम? बिल्कुल बढ़ सकते हैं। अगर आप ऐसे ही करते रहो तो इसका आधा भी आप निकाल सकते हो, लेकिन उतना जाने की जरूरत नहीं है, कुछ कैलकुलेशन के लिए भी रखना चाहिए आपको। जितने ज्यादा नंबर वैसे याद कर लोगे उतना अच्छा रहता है। अगर मैं बात करूं, अगर किसी नंबर का साढ़े बारह परसेंट निकालना है, ठीक है, साढ़े बारह परसेंट ऑफ हंड्रेड, हंड्रेड का मत निकालो, एक हजार का निकाल लेते हैं, चलो वन थाउजेंड का, ठीक है। अब देखो इसको आपको साढ़े बारह परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा आठ, एक बटा आठवां टुकड़ा, मतलब एक पिज्जा के अगर आप आठ टुकड़े कर दो और एक टुकड़ा उसमें से अलग निकाल लो तो वो हो जाएगा वन अपॉन एट, ठीक है। तो वही चीज आपको यहां पे करनी है। तो अब देखो इसको करेंगे कैसे, देखो पहले तो नीचे हंड्रेड लगा दिया मैंने, मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड, अब जीरो से जीरो काट दो, या आप पॉइंट हटा के पहले यहाँ पे एक जीरो लगा लो, है ना, पॉइंट हटा के यहाँ पे जीरो लगाने के बाद ये पूरा कट जाएगा और वन ट्वेंटी फाइव आपका आंसर हो जाएगा। अगर आप ध्यान से देखो तो मैंने थाउजेंड का आधा किया, पाँच सौ आ गया, फाइव हंड्रेड आ गया ना, उसके बाद उसका आधा टू फिफ्टी, उसका आधा वन ट्वेंटी फाइव।
क्लियर? तो अगर ये भी आ जाता है ना तो आप क्या करना, इस वाले नंबर को आप इतना सब मत देखना, आप क्या करना, इसको आठ से डिवाइड कर देना। इतना सब मत देखना, आप इसको फोर से डिवाइड कर देना, इसको टू से डिवाइड कर देना, और ये तो वही का वही नंबर रहेगा। ठीक है, तो ये कुछ टेक्निक होती है जिसमें percentage में आपको हेल्प करेगी। आगे बढ़ते हैं, चलो चलो ये तो हो गई hundred, fifty, twenty five, twelve point five की बात। एक और ही तरीका भी होता है और percentage निकालने का। कहने का मतलब है, पूछा गया है दस परसेंट निकालो, बीस परसेंट निकालो, तीस परसेंट निकालो, ठीक है। तो वो भी तरीका है जो कि अगले में हमको बताया जा रहा है, ध्यान से समझना। चलो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं बताता हूं आपको। ठीक है, अब मैं कुछ क्वेश्चन आपको दूसरे तरीके वाले भी करवा देता हूं, जैसे कि पॉइंट नंबर फोर्थ में लिखा हुआ है, ठीक है, to calculate ten percent of a number. किसी भी नंबर का टेन परसेंट अगर आपको निकालना है, बड़ा सिंपल होता है। देखो नंबर दो तरह के होंगे, नंबर दो तरह के होंगे। कैसे? मान लो एक ऐसा नंबर होगा कि जिसके पीछे जीरो आया होगा, और एक ऐसा नंबर होगा जिसके पीछे जीरो नहीं होगा, है ना। एक जीरो हो काफी है, ठीक है। तो यहां क्या लिखा है, to calculate ten percent of a number remove a zero from the last if any. अगर कोई जीरो है तो एक जीरो को हटा दो, टेन परसेंट आ जाएगा उसका, ठीक है, टेन परसेंट आ जाएगा। अभी टू फिफ्टी है ना, तो टू फिफ्टी का अगर मैं टेन परसेंट निकालना चाहता हूं, टेन परसेंट ऑफ टू फिफ्टी निकालना चाहता हूं, तो मैं एक सिंपल जीरो हटा दूंगा, ट्वेंटी फाइव आ गया इसका। ज्यादा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, क्लियर। लेकिन हर नंबर ऐसा होगा नहीं जिसमें पीछे जीरो होगा, तो उसके लिए मैंने और लगा के एक और पॉइंट लिखा है, put a decimal between second last digit. Second last digit होती है ये वाली, मतलब लास्ट से एक पहले, ठीक है, एंड लास्ट डिजिट, लास्ट होती है ये वाली। तो अगर ऐसा कोई नंबर आ जाए ना, तो आप समझना कि आपको यहां पर डेसिमल लगा देना है, वो बात एक ही होती है, देखो समझ गए। अगर एक सौ पचपन का पंद्रह परसेंट आप, सॉरी, एक सौ पचपन का दस परसेंट आपको निकालना है, तो क्या करोगे, लास्ट और सेकंड लास्ट डिजिट के बीच में डेसिमल लगा देना। क्लियर, सिंपल, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी हमारा कवर हो गया। अच्छा, इससे और भी पॉइंट निकल जाते हैं अब, कैसे? देखो ट्वेंटी परसेंट निकालना भी आसान हो गया।
ट्वेंटी परसेंट कैसे निकालोगे? देखो टेन परसेंट निकाल दिया, इसका डबल कर दो, ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा, पचास हो गया, ठीक है। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, एक क्वेश्चन इस पे भी कर लेते हैं, ट्वेंटी परसेंट ऑफ। अब हर चीज का पॉइंट मैं लिखना नहीं चाहता, नहीं तो बहुत सारे पॉइंट हो जाएंगे, फिर कंफ्यूज हो जाओगे। कुछ चीजें दिमाग में भी रखो। ट्वेंटी परसेंट ऑफ मान लेते हैं यहाँ लिखा हुआ है थ्री हंड्रेड, करना कुछ नहीं है, इसका टेन परसेंट क्या हो गया, टेन परसेंट हो गया थर्टी, और ट्वेंटी परसेंट क्या हो जाएगा सिक्सटी, खत्म। मन में ही हो जाएगा ना, पेन भी उठाने की जरूरत नहीं है। थर्टी परसेंट निकालना हो, थर्टी परसेंट निकालना हो तो टेन परसेंट ही निकाल लो पहले, और उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो इसका टेन परसेंट क्या हो गया थर्टी मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो ये हो गया नाइन्टी। क्लियर? फोर्टी परसेंट भी निकल जाएगा, फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे, और फिफ्टी परसेंट तो आते ही हमको, आधा कर देना उसका जो मैंने पहले बताया था। समझ रहे हो चीज को? इतना क्लियर हुआ? ठीक है। तो यहां पर मैंने आपको क्या करा दिया है, देखो अभी तक हम लोगों ने क्या कर लिया, ये भी साथ में आप नोट कर लेना। अभी तक हमने कर लिया है हंड्रेड परसेंट निकालना, ठीक है, फिफ्टी परसेंट निकालना, ट्वेंटी फाइव परसेंट और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट निकालना सीख लिया है, है ना। उसके अलावा हमने एक यहां से भी शुरू करना सीख लिया, टेन परसेंट कैसे निकालें, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी भी आपको आता है, है ना, फिफ्टी आता है आपको। उसके अलावा सिक्सटी परसेंट भी निकालना सीख लो, है कुछ नहीं। देखो सिक्सटी परसेंट कैसे निकालेंगे, वही टेन परसेंट को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, इजी है। तो इसका मतलब फिफ्टी वाला तो अलग चलेगा ही चलेगा, आप बाकी टेन से मल्टीपल वाले भी सारे सीख चुके हो, सीख गए हो, ठीक है। तो सिक्सटी हो गया, सेवेंटी हो गया और एट्टी, नाइन्टी परसेंट भी आप निकाल सकते हो, और हंड्रेड परसेंट तो हमने पहले सीखा हुआ है। इतना क्लियर है? अब मैं आपको बताता हूं कि किसी भी नंबर का वन परसेंट भी निकालना हो तो कैसे निकालते हैं, ठीक है। अब हम सीखते हैं one percent, two percent, three percent, four percent, इस तरह से सीखेंगे, बड़ा सिंपल है, ठीक है। देखो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर उसके बारे में बताता हूं, जल्दी से दे लो इसका भी। अब हम समझते हैं कि वन परसेंट, टू परसेंट वगैरह कैसे निकाला जाता है। देखो अभी हमने यहां पर एक पॉइंट लिखा है ना, अब इसी में मैं चेंज करके एक और पॉइंट लिखवा देता हूं। देखो ये फोर्थ पॉइंट था, ये वन हो गया, टू, थ्री, फोर, तो चार पॉइंट आप ऑलरेडी लिख चुके हैं अभी तक, ठीक है। अब मैं फिफ्थ पॉइंट है ना इसी में चेंज कर रहा हूं। देखो फिफ्थ पॉइंट रहेगा हमारा, to calculate one percent of a number remove two zeros, two zeros from the last, दो जीरो हटा देना, या put a decimal between second last digit and third last digit.
चीज को समझे? चलो इसका भी एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो यहां पे लिखा हुआ है, एक ऐसा नंबर ले लेता हूं, ठीक है, इसमें दो जीरो लगे हुए हैं और यहां पे लिखा हुआ है इसका वन परसेंट निकालो, one percent of twenty five hundred. तो आपको क्या करना है, सीधा का सीधा, क्योंकि वन परसेंट है ना, अब टेन परसेंट होता तो एक जीरो हट जाता, वन परसेंट है तो और छोटा कर दो, एक और जीरो हटा दो तो ट्वेंटी फाइव हो गया इसका, सिंपल। टू परसेंट कितना होगा, पचास होगा। थ्री परसेंट कितना होगा, इसको मल्टीप्लाई करते जाओ, निकल जाएगा, ठीक है। चलो तो यहाँ पे टू परसेंट भी अगर मैं निकालना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, पहले वन परसेंट निकाल दो, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय टू कर दो तो ये फिफ्टी हो गया। थ्री परसेंट में, थ्री परसेंट में क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करके मैं यहाँ पे सेवेंटी फाइव लिख दूंगा। तो इस तरह से मैं आगे बढ़ा सकता हूँ, तो वन टू थ्री फोर आगे बढ़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर दूसरे तरह का नंबर दिया है जिसमें जीरो है ही नहीं आखिरी में, जैसे कि थ्री सेवन टू फाइव, ये एक नंबर ले लिया मैंने, इसका मुझे वन परसेंट कैलकुलेट करना है, one percent of three seven two five. तो बड़े सिंपल तरीके से मैं क्या करूंगा, यहां पर देखो, यहां लिखा हुआ है आपको डेसिमल लगाना है second last digit. Second last digit कौन सी होती है, ये रही, और थर्ड लास्ट मतलब पीछे से तीसरे नंबर पे, ऐसे यहां पे, इन दोनों के बीच में डेसिमल लगाना है आपको। लग गया? टेन परसेंट होता तो यहां पे डेसिमल लग जाता, क्योंकि वन परसेंट है तो नंबर और छोटा हो गया है तो यहां पे बीच में डेसिमल लग जाएगा। इतना क्लियर? तो यहां पर वन परसेंट कितना आ गया, thirty seven point two five. Two percent करना है तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। हालांकि थोड़ा इसमें टाइम लगेगा, लेकिन करना तो ऐसे ही पड़ेगा, ये ज्यादा सिंपल रहेगा आपका। क्लियर? ठीक है। तो इस तरह से हमने अभी तक ये समझ लिया है कि जो नॉर्मल Percentage होती है वो किस तरह से निकाली जाती है। क्लियर? अब मैं आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस कराऊंगा जिसमें इंडिविजुअल तो करेंगे ही कुछ क्वेश्चंस, साथ में ऐसे भी क्वेश्चन करेंगे जिसमें जैसे बारह परसेंट निकालना है, तेरह परसेंट निकालना है, तो उस तरह से कैसे करते हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो। सो स्टूडेंट्स, अब हम करने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस, प्रैक्टिस कर लेते हैं। अब देखिए बिल्कुल उसी तरह से करने हैं और कोशिश करके जो मुश्किल क्वेश्चन होंगे इसमें उसी में पेन उठाना, वैसे आप सीधा आंसर कर देना, ठीक है। तो यहां आप देख सकते हो पहला पॉइंट क्या लिखा हुआ है पहले पार्ट में, फिफ्टी परसेंट ऑफ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो आपको पता है फिफ्टी परसेंट ऑफ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड मतलब इसका आधा है ना, तो इसका आधा कितना होता है कौन बताएगा?
बिल्कुल सही है, एक हज़ार दो सौ पचास हो गया। इसका तो सिंपली निकाल लिया आंसर। टेन परसेंट किसी भी चीज़ का कैसे निकालते हैं? पीछे से एक जीरो हटा देते हैं अगर जीरो होता है तो। तो यहाँ पर जीरो है तो इसीलिए मैंने एक जीरो हटा दिया तो फोर्टी नाइन आंसर आ गया। वन परसेंट कैसे निकालते हैं? पीछे अगर दो जीरो हो तो दो जीरो हटा दो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है दो जीरो है, तो फिलहाल मैंने वन परसेंट इसका निकाल लिया है, सिक्स आ गया है। अच्छा, फोर्टी परसेंट कैसे निकालेंगे? देखो फोर्टी परसेंट निकालने के लिए आप क्या करो, पहले तो टेन परसेंट निकाल लो और जो आंसर आया उसको फोर से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो टेन परसेंट बड़े आराम से निकल जाएगा इसका, ट्वेंटी फोर हो गया, और मल्टीप्लाई बाय क्योंकि फोर्टी करना है तो फोर से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। टेन परसेंट को फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो इसमें जो आंसर आ गया नाइन्टी सिक्स आ गया। क्लियर? देखो कितने ती हमको मुश्किल से दस सेकंड भी नहीं लग रहे आंसर निकालने में। ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ टू हंड्रेड, मैंने आपको बताया था ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है आधे का आधा, मतलब वन फोर्थ, ठीक है। तो इसको फोर से डिवाइड कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा जो कि हो गया फिफ्टी सीधा। साढ़े बारह परसेंट क्या होता है, उसको आप आठ से डिवाइड करते हो क्योंकि ट्वेंटी फाइव का भी आधा होता है, ठीक है। तो आठ से डिवाइड करोगे तो देखो इसका आंसर आ गया आपका टू हंड्रेड। फाइव परसेंट, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, फाइव परसेंट निकालना है सिक्स थर्टी का। अब देखो मैंने आपको बताया था, अब ये तो यूनिट डिजिट आ गया ना, मतलब एक ही नंबर है, तो इस, इसमें आपको वन की सहायता लेनी पड़ेगी, है ना, वन की सहायता लो। देखो इसको दो तरह से कर सकते हो, बताऊं कैसे? कोई मुझे बताना चाहेगा दो तरह से कैसे होगा इसको?
इसका टेन परसेंट निकालना।
इसका टेन परसेंट निकाल के उसका आधा कर दो, ये भी हो सकता है, बिल्कुल सही आपने बताया है, ठीक है। तो टेन परसेंट निकाल के आधा कर दो, वो भी आंसर आ जाएगा, और वन परसेंट निकाल के उसको पांच से मल्टीप्लाई कर दो, वो भी आंसर आ जाएगा। तो मैं फिलहाल वन परसेंट के हिसाब से ही करूंगा, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो यहाँ पे इसका वन परसेंट हो गया सिक्स पॉइंट थ्री, हो गया या नहीं हो गया? पॉइंट मैंने यहाँ पे लगाया, देखो यहाँ पे पॉइंट के बाद इसकी जीरो की कोई वैल्यू नहीं रहती। अब इसको मैं सीधा सीधा फाइव से मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो ये मेरा आ गया thirty one point five, simple. Seven percent, तो सेवन परसेंट भी मैं बिल्कुल उसी तरह निकालने वाला हूं इसका। अब देखो यहां पर इसका वन परसेंट पहले कैसे निकालूंगा, वन परसेंट निकालूंगा यहां पर जीरो लगा के, देखो यहां पे जीरो लगेगा, ठीक है। यहां पे एक अपने हिसाब से जीरो लगाना पड़ेगा आपको, और चाहो तो अब आप इस जीरो को ना लिखो तब भी चलेगा। मल्टीप्लाई बाय सेवन, ठीक है। तो इसको जब आप मल्टीप्लाई बाय सेवन करोगे तो आ जाएगा आपका सिक्स पॉइंट थ्री। तो इसका सेवन परसेंट, सॉरी ये थोड़ा सा मेरे से गड़बड़ हो गई, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, पहले तो हम नंबरों को नहीं देखते, ठीक है, नहीं सिक्स पॉइंट थ्री ही आएगा इसका, सिक्स पॉइंट थ्री आएगा, क्योंकि जीरो पॉइंट नाइन को हमने सेवन से मल्टीप्लाई किया है ना, ठीक है, तो इसका आंसर यही आएगा। क्वेश्चन ये नहीं था, क्वेश्चन क्या था, नाइन्टी का सेवन परसेंट निकालना है, ठीक है, नाइन्टी का सेवन परसेंट निकालने के लिए सिक्स पॉइंट थ्री आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? चलो इसको भी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं।
तो आइए स्टूडेंट्स अब लास्ट पार्ट कर लेते हैं इस वीडियो का, कुछ और क्वेश्चंस हैं। अच्छा ये थोड़े लेवल टू के क्वेश्चन आप समझ सकते हैं, हालांकि लेवल टू वगैरह इसमें कुछ है नहीं, सब कुछ लेवल वन का ही है, ठीक है, लेकिन इसमें एक दो स्टेप और लेने पड़ सकते हैं। देखते हैं कैसे। लिखा हुआ ट्वेल्व परसेंट ऑफ टू हंड्रेड। अब देखो ट्वेल्व परसेंट ऑफ टू हंड्रेड निकालना है सीधा, आपको सीधा निकालना है देख के, ठीक है। तो क्या करो, इसका टेन परसेंट निकाल दो पहले, निकाल दे तो टेन परसेंट इसका कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया। फिर इसका टू परसेंट निकाल दो। टू परसेंट निकालने के लिए मैंने आपको बताया था कि पहले वन परसेंट निकालो तो वन परसेंट हो गया टू, है ना, और टू परसेंट क्या हो गया फोर, तो टू परसेंट निकाल दो और दोनों को प्लस कर दो। तो कहने का क्या मतलब है, मैंने इस बारह को है ना दो जगह डिवाइड कर दिया, पहले टेन परसेंट और फिर टू परसेंट, जो कि कर सकता हूं मैं, ये बारह ही तो होता है, क्लियर। तो टेन परसेंट और टू परसेंट को अगर आप अलग अलग जोड़ दोगे तब भी आपका आंसर आ जाएगा, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी वन परसेंट निकालना है मुझे फोर हंड्रेड का। तो मैंने क्या किया, पहले ट्वेंटी परसेंट निकालने की सोच रहा हूं मैं। अब ट्वेंटी परसेंट निकालने के लिए चलो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं ताकि आपके लिए आसानी रहे। मैंने ट्वेंटी वन को दो जगह डिवाइड कर दिया, तो इसका ट्वेंटी परसेंट क्या आएगा, देखो टेन परसेंट आएगा इसका फोर्टी, ट्वेंटी परसेंट आएगा एटी, तो मैंने एटी लिख दिया यहाँ पे। इसका वन परसेंट क्या आएगा, फोर आएगा, ठीक है, तो प्लस फोर कर दिया, तो मेरा आंसर आ गया एट्टी फोर, क्लियर। अब यहां देखो नाइनटी नाइन परसेंट। अब भाई नाइनटी नाइन परसेंट निकालने का सबसे आसान तरीका क्या होता है, नाइनटी नाइन के लिए मैं क्या कर सकता हूं, hundred minus one, hundred minus one ninety nine होता ही नहीं होता। तो मैं इस बार क्या करने वाला हूं, देखो हंड्रेड परसेंट माइनस वन परसेंट, देखो प्लस माइनस का खेल भी चल रहा है यहां पे। इसका हंड्रेड परसेंट क्या होगा, यही तो होगा। इसका वन परसेंट क्या होगा, सिक्स होगा, ये लो फाइव नाइनटी फोर। पलक झपकते ही आपका आंसर तैयार है, ठीक है। फिफ्टी टू परसेंट ऑफ सोलह सौ, ठीक है, सिक्सटीन हंड्रेड, इसका फिफ्टी परसेंट क्या हो गया, एट हंड्रेड। इसका वन परसेंट क्या हो गया, सोलह, टू परसेंट क्या हो गया, थर्टी टू, ठीक है। देखो फिफ्टी परसेंट इसका हमारे पास आ चुका है एट हंड्रेड, इसका वन परसेंट है सिक्सटीन, दो परसेंट क्या है थर्टी टू, तो ये लो एट थर्टी टू आंसर आ गया। आगे बढ़ेंगे, ट्वेंटी फोर परसेंट ऑफ ट्वेल्व हंड्रेड। तो अब देखो यहां पे मैं क्या करने वाला हूं, ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाल के माइनस वन परसेंट कर देता हूं, ये भी आसान है, या ट्वेंटी परसेंट निकाल के प्लस फोर परसेंट कर दो, कुछ भी कर सकते हैं। तो मुझे पता है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालने के लिए इसके आधे का आधा करना होता है, तो वो हो गया मेरा थ्री हंड्रेड।
प्लस इसका one percent, sorry minus one percent करूंगा इसका, तो वन परसेंट क्या हो गया, तो मेरा आंसर आ गया two eighty eight. Nine percent of seventy, तो वही काम करने वाला हूं, पहले इसका टेन परसेंट निकालूंगा, उसमें से माइनस करूंगा वन परसेंट, ठीक है। तो टेन परसेंट क्या हो गया, वन परसेंट क्या हो गया, तो आंसर आ गया मेरा six point three, simple, clear. So students, आज की क्लास में हमने प्रैक्टिस कर लिया है percentage के बारे में और अच्छे से जान लिया है percentage कौन कौन सी होती हैं और किस तरह से शॉर्टकट तरीके से आप इसका आंसर निकाल सकते हो। तो आने वाली क्लासेस में मैं अब एक एक करके टॉपिक्स लाऊंगा और सबसे पहले सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस करेंगे और उसके बाद स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे।